हेलो दोस्तों, A.K electronic में आपका स्वागत है दोस्तों। कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों आपने थंबनेल में तो देख ही लिया होगा कि हम किस चीज़ के ऊपर आज आपके सामने वीडियो बना रहे हैं। तो फिलहाल दोस्तों मैं आपको एक बार और बता देता हूँ, हम यहाँ पर ये जो setupbox होते हैं फ्री वाले, हम उनके ऊपर आपके सामने अभी वीडियो लेकर आए हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो ये है, यानी कि setupbox जो है फ्री वाला, इसमें सिर्फ डैश डैश आ रहा है, इससे अलावा कुछ नहीं है। इसमें जैसे नंबर आते हैं हमारे, आपने देखे होंगे 76 या कुछ ऐसा आते हैं, इसमें बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। तो आप देख सकते हैं जो डिस्प्ले दिखा रहा है वो डैश डैश दिखा रहा है। तो मैं दोस्तों आपको दिखाना चाहता हूँ यहाँ पर कैसे कैसे दोस्तों रिपेयर किया जाता है इस कंडीशन में, यानी कि अगर ये वाली प्रॉब्लम आती है तो उसे कैसे हम हैंडल कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको मैं बता दूं, मल्टीमीटर को डीसी मोड पर लगाना होगा और फिर यहाँ पर दोस्तों आपको चेक करना होगा कि हमें दोस्तों इसे कैसे कैसे यहाँ पर इसमें वोल्टेज आती है, कौन सी वोल्टेज कहाँ पर मिलती है। अब मैं दोस्तों वोल्टेज के ऊपर भी बता देता हूँ। पहले आपको एक प्रोब रखनी है यहाँ पर ग्राउंड पर, और फिर पहले वाली जो प्रोब होती है यानी कि साढ़े तीन, जो दूसरे वाली जो प्रोब है आपको पहले वाली उस पर जिग पे देखना होगा, ठीक है। वैसे मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पर दोस्तों नंबर लिखे होते हैं कुछ, जो कि दोस्तों यहाँ पर हमारे नंबर थे, यानी कि पहले पे हमें दोस्तों साढ़े तीन लिखे होते हैं, और फिर दोस्तों जितने फिर ग्राउंड होता है, फिर उसके बाद दोस्तों चौबीस वोल्टेज, सोलह वोल्टेज, वो बारह वोल्टेज, और यहाँ पर दोस्तों इतनी इतनी वोल्टेज यहाँ पर मिलती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चौबीस की जगह छब्बीस आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है इनमें, ठीक है दोस्तों। आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर हमारी दूसरी वोल्टेज कौन सी मिलेगी, जो मैंने आपको बताया था बारह, ठीक है। यहाँ पर बारह की जगह सत्रह आ रही है, इससे भी कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों हमारे बाद वाली है साढ़े तीन, यानी कि वही ग्राउंड छोड़ के साढ़े तीन। अब ऐसे हम दोस्तों इस पर चेक करेंगे जो हमारा कार्ड होता है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर भी इतनी आ रही है फिलहाल, आप देख सकते हैं। अब तीसरे जिग पे चेक करेंगे, यहाँ पर आपने देख लिया होगा सत्रह वोल्टेज। अब चौथी वाले पे अभी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, सत्रह वोल्टेज अभी फ़िलहाल वही है, पीछे वाली जो दिखाई थी मैंने। अब यहाँ पर आप देख लीजिए साढ़े तीन वोल्टेज फिलहाल आपने दोस्तों देख लिया होगा, इसकी वोल्टेज जो है यहाँ पर हमारे दोस्तों आ रही है, ठीक है। अब वोल्टेज तो आ रही है, अब हमें दोस्तों ये जो ये ऑडियो वीडियो की जो लीड होती है इसे लगा के चेक करना है। अब इसे कैसे चेक करेंगे मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। सबसे पहले क्या करना होगा दोस्तों, सबसे पहले दोस्तों हमें यहाँ पर लगानी है वीडियो की लीड, यानी कि येलो में, और रेड में दोस्तों ऑडियो होती है, और फिर ये जो फर्स्ट वाली होती है यानी कि वाइट वाली उसमें भी, ठीक है दोस्तों। आप देख सकते हैं अभी फ़िलहाल यहाँ पर मैं अभी चला के दिखाऊंगा आपको। फाइनली दोस्तों मैं अभी एक आपको अब यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, ये जो हमारा यहाँ पर लगा हुआ है setupbox, और हम यहाँ पर प्रोग्राम सेटअप पे ले आए हैं। तो फिलहाल दोस्तों मैं अभी इसके पीछे जो वो रहता है यानी कि केबल का वायर, उसे जॉइंट कर लेते हैं, अभी हम आपको दिखाते हैं, ठीक है दोस्तों। आपने देख लिया होगा। अब मैं आपको सामने इसे ऑटो स्कैन करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों हमें सिस्टम सेटअप पे जाना होगा, फिर उसके बाद डिफ़ॉल्ट वैल्यू में जाना होगा, फिर उसके बाद दोस्तों डाटा क्लियर हो जाएगा हमारा, ठीक है। आपको हमने बता दिया कि कैसे कैसे दोस्तों यहाँ पर डाटा क्लियर करना है। फिर आपको सिस्टम सेटअप पे जाना है।
और फिर यहाँ पर दोस्तों सिस्टम पे नहीं जाना, सीधा आपको एडिट प्रोग्राम पे जाके डिलीट ऑल प्रोग्राम कर देना है। ठीक है दोस्तों, आपने डिलीट ऑल प्रोग्राम कर दिया। फिर उसके बाद दोस्तों क्या करना है, मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आपको मेन्यू पे जाना है दोबारा से। ठीक है, अभी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। सीधा मेन्यू पे गए, फिर हमारे दोस्तों ऑटो स्कैन। ठीक है, ऑटो स्कैन पे जाके दोस्तों अब यहाँ पर हमें इसके सिग्नल लाने हैं। अब दोस्तों सिग्नल कैसे आएंगे, एक तरफ हमारे दोस्तों टीवी चैनल आते हैं, एक तरफ हमारे दोस्तों रेडियो चैनल। तो दोस्तों अभी हम यहाँ पर दोनों तरफ देखेंगे, अगर आते हैं तो ठीक है, वरना नहीं आते हैं तो दोस्तों हमारी कुछ और भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो फिलहाल दोस्तों आपको देखने को यहाँ पर मिल जाता है टीवी चैनल लिस्ट और रेडियो चैनल लिस्ट। ठीक है, इतना ही आते हैं। तो इतना दोस्तों हम यहाँ पर वेट करते हैं, थोड़ा टाइम लग जाता है, जैसे कि दो या तीन मिनट के करीब ऑटो स्कैन होने का पूरा सौ परसेंट लेता है। ठीक है, अगर दोस्तों आप इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड न्यू वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, जिससे कि दोस्तों आपको इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड न्यू वीडियो मिलते रहे डेली। तो फिलहाल दोस्तों हम इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड न्यू वीडियो डालते रहते हैं, जो कि दोस्तों आपको बहुत महत्वपूर्ण होती है, या आपका fault क्लियर नहीं हो रहा तो हमारी वीडियो देख के आप कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप नए भी हैं, जैसे कि हम नए नए हम आते हैं मैकेनिक, ठीक है, काम सीखने के लिए, तो हमारे चैनल इसे देख के आप वीडियो को सीख भी सकते हैं। तो दोस्तों अभी मैं फ़िलहाल आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ थोड़ा सा, क्योंकि मैंने कैमरा जो है वो अपने हाथ में पकड़ रखा है, स्टैंड पे नहीं लगा रखा है। तो फिलहाल आप देख लीजिए दोस्तों एलईडी पे यहाँ पर चल रहा है। थोड़ा मैं दोस्तों दिक्कत हो रही है क्योंकि हिल जाता है हाथ से जो इसे पकड़ता है कैमरे को, तो हिलता ज़रूर है। तो फिलहाल दोस्तों मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ इसे लगा के, यानी कि आप देख सकते हैं बिल्कुल अभी सौ परसेंट होगा तो यहाँ पर चेक करेंगे। ठीक है, अभी मैं फ़िलहाल आपको एक बार दिखा देता हूँ, अस्सी परसेंट हो चुका है। अस्सी के बाद हमें दोस्तों सौ यहाँ पर फ़िलहाल होने वाला है अभी, सतासी, एट्टी सेवन यानी कि नाइन्टी पहुँच गया। अब हम यहाँ पर चेक करेंगे। ठीक है, इतने में दोस्तों यहाँ पर रेडियो चैनल और टीवी चैनल आ जाते हैं, पर दोस्तों इसमें नहीं आए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो नो प्रोग्राम फाउंड। अब दोस्तों क्या चेक करना है, अब हमें दोस्तों नो प्रोग्राम फाउंड यानी कि पहले वाले दिखा दिया, फिर से आपको देखने को मिल जाता है अभी भी डैश है। अब अपने सेट को ऑफ करना है, यानी कि कुछ भी आप रिपेयर कर रहे हैं सबसे पहले आप दोस्तों उसे यहाँ पर बंद कर लें और फिर उसके बाद दोस्तों रिपेयर करें। अब यहाँ से हम केबल हटा लेते हैं, जो कि दोस्तों हमने आपको बताया था केबल हमने लगा दिया है। अब इसके बाद हमें क्या करना है, तो दोस्तों ऐसी कंडीशन में आपको सप्लाई तो ओके है, पर फिर भी दोस्तों यहाँ पर कार्ड नहीं चल रहा है। तो ये प्रॉब्लम जो ये प्रॉब्लम आती है वो हमारे दोस्तों आती है कार्ड में। तो कार्ड में दोस्तों ऐसी समस्या को लेके हम परेशान तो हो जाते हैं और अपने जैसे कि आसपास में इलेक्ट्रॉनिक की दुकान होती है उसके पास चले जाते हैं। तो फिलहाल दोस्तों मैं बता दूं, आप इसे घर पे भी रिपेयर कर सकते हैं अगर दोस्तों थोड़ा बहुत आप काम जानते हैं। अगर नहीं जानते हैं तो दोस्तों फिर तो ले जाना ज़रूरी है। तो फिलहाल दोस्तों मैं आपके सामने इसे यहाँ पर खोल लेता हूँ और खोलने के बाद दोस्तों आपको दिखाता हूँ। ठीक है, इसमें दो पेच इसमें लगा रखे हैं फ़िलहाल, और आपको दिखा देते हैं यहाँ पर इसे खोलने के बाद।
ठीक है, तो यहाँ पर दो पेच है और पीछे की साइड जहाँ पर हमारा केबल लगता है, यानी कि यहाँ पर एक वो रहता है पेच इसमें भी। तो फिलहाल दोस्तों इसे भी खोल लेते हैं, वाटसल को भी। ठीक है, तो यहाँ जल्दी से खोल लेते हैं जिससे कि दोस्तों आपको पता चल जाए कि fault किस चीज़ में है। तो इसे दोस्तों कैसे कैसे यहाँ पर हमने रिपेयर किया और फुल इस वजह से यहाँ पर दोस्तों आप वीडियो को लास्ट तक देखना, तभी अच्छे समझ में आने वाली है और कैसे हम इसे रिपेयर कर सकते हैं वो भी यहाँ पर आप देख लीजिए। ठीक है, यहाँ पर हमने इसे खोल लिया है और खोलने के बाद दोस्तों अभी आपको दिखाते हैं। ठीक है, इसे जल्दी से यहाँ से निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमने इसे खोल दिया है। अब खोलने के बाद दोस्तों हमें क्या करना है, अगर दोस्तों ज़्यादा धूल जम रही है, सबसे पहले क्या करना होगा, यहाँ पर दोस्तों एक ब्रुश लेना होगा दातुन वाला। जो दातुन वाला ब्रुश होता है पहले उसे सफा करना है। ठीक है, फिर उसके बाद दोस्तों क्या करना है आपको, उसे के बाद आपको करना है थिनर से सफा, क्योंकि कुछ इसमें ग-, जो गंदगी रह जाती है आपको उसे सफा करनी होती है। उसे सफा करने के लिए दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बार फाइनली दिखा देता हूँ कि यहाँ पर दोस्तों इसे कैसे सफ-, सफा करेंगे, जो भी हमारे दोस्तों सारी पिनें रहती हैं। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों हमने सफा कर लिया। अब दोस्तों इसके बाद, इसके बाद करना है दोस्तों आपको थिनर से, क्योंकि मैंने पहले थिनर क्यों नहीं लगाया, क्योंकि जो गंदगी थी वो इसी में जम जाती और फिर वो दोस्तों हमारा अच्छे तरीके से सफा ना हो, हो पाता। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों हमने इसे सफा कर लिया। फिलहाल दोस्तों मैं अभी आपको एक बार दिखा देता हूँ फाइनली इसे सफा करके। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी थोड़ा थिनर और लेंगे और इसे बिल्कुल अच्छी तरीके से सफा करेंगे। तो यहाँ पर आप देख लीजिए बिल्कुल अच्छे तरीके से यहाँ पर सफा करना है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं जितनी भी दोस्तों इसमें आईसी लगी हो, इसमें जितनी भी आईसी लगी है उसे यहाँ पर दोस्तों सारी बिल्कुल अच्छी तरीके से यहाँ पर आपको करनी होगी बिल्कुल क्लीन। और क्लीन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑडियो वीडियो वाली भी यहाँ पर आईसी लगी होती है, ऑडियो वाली कह सकते हैं, और प्रोग्राम आईसी भी है। ठीक है, और इसे चलाने के लिए ये मेमोरी आईसी भी है। तो फिलहाल दोस्तों मैं अभी आपको सामने चेक करके इसे बिल्कुल अच्छी तरीके से दिखाता हूँ। ठीक है, अब दोस्तों हमने इसके बाद ये किया, इसके बाद करने के बाद क्या करना होगा, सफा करने के बाद आपको हल्की हल्की हीट मारनी है। अगर दोस्तों आपके पास मशीन नहीं है तो आप दोस्तों हल्का सा, वैसे तो लगने की नहीं क्योंकि बगैर मशीन के काम नहीं होने का, तो दोस्तों फ़िलहाल आपके पास मशीन भी होनी चाहिए अगर दोस्तों ये वाली कंडीशन फंसती है तो। फ़िलहाल दोस्तों मैं इसके सामने जितने भी ये रहते हैं यानी कि कंपोनेंट और जितने हमने सफ़ा किया है यहाँ पर दोस्तों जल्दी से इसे हीट मार के बिल्कुल अच्छे तरह से सफ़ा कर लेते हैं। ठीक है, अभी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो फ़िलहाल दोस्तों जो जो चीज़ हम आपको दिखा रहे हैं, अगर इससे वैसे हंड्रेड परसेंट तो नहीं, अस्सी परसेंट के करीब यहाँ पर दोस्तों चल जाता है कुछ कार्ड, यानी कि कुछ दिनों के लिए, यानी कि दो तीन महीने के लिए चल जाते हैं, फिर उसके बाद दोस्तों यही प्रॉब्लम आ जाती है।
तो अभी हम देखते हैं दोस्तों हमारा ये वाला कार्ड चलता है या नहीं चलता है, आपको मैं दिखाने की कोशिश करूँगा पूरे वीडियो में, तो अंत तक बने रहे। अभी मैं आपको फाइनली दिखा देता हूँ, क्योंकि अभी आईसी गर्म हो रही है इसकी, और मैं अभी फाइनल आपको इसे दिखाता हूँ। ठीक है, यहाँ पर आप देख लीजिए हल्का सा गर्म हो रहा है कार्ड। तो यहाँ पर मैं अभी आपके सामने इसे फाइनली लगा देता हूँ कार्ड को, और यहाँ पर हमारा दोस्तों बिल्कुल अच्छे तरीके से लग चुका है। अब जैसे कि दोस्तों हमने जिक हटाई थी, उल्टी सीधी एक रहता है इसमें, इसमें दोस्तों बना रहता है जिक में, और उसे उल्टी तरफ से भी यहाँ पर दोस्तों अगर लग जाता है तो दोस्तों वो ख़राब हो जाता है कार्ड। तो फाइनली दोस्तों आपको सीधी तरफ से लगाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दोबारा से बोर्ड में लगाया और दोस्तों यहाँ पर लिखा आ चुका है ऑन। तो फिलहाल दोस्तों अभी देखते हैं, देख सकते हैं दोस्तों अभी भी वही प्रॉब्लम है। तो यानी कि दोस्तों इसका सॉल्यूशन क्या है, यहाँ पर दोस्तों सॉल्यूशन यही है, आप पहले ही जो जो चीज़ मैंने आपको दिखाया वो करके देख लीजिए। अगर नहीं होता है तो दोस्तों फिर तो सॉल्यूशन यही होता है कि दूसरा कार्ड यहाँ पर बदल दीजिए। तो दोस्तों हमने यहाँ पर कार्ड को एक तरफ रख दिया और जो नया कार्ड हमने ला रखा है फिलहाल मैं आपको दिखा देता हूँ। ये कब करना है दोस्तों, जब तक आपका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं हो जाता है। ठीक है, तो मैं फाइनली दोस्तों एक बार आपको नए वाला कार्ड लगा के दिखा देता हूँ। वैसे ये तो चले गई, पर फिलहाल दोस्तों इससे पता चल जाएगा कि प्रॉब्लम हमारे दोस्तों कार्ड में है या सप्लाई में। सप्लाई में तो है नहीं, क्योंकि हमें भी इतने दिन हो गए वर्क करते करते, तो सप्लाई में तो दोस्तों वोल्टेज बिल्कुल प्रॉपर आ रही है। पर दोस्तों ये जो प्रॉब्लम होती है ये कार्ड में होती है। तो आप देख लीजिए, अभी मैं ऑन करता हूँ, यहाँ पर आप देख लीजिए ऑन हो चुका है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर ऑन तो हो चुका है। अब ऑन के बाद यहाँ पर हमारा लिखा भी आ चुका है 57। उसमें क्या था दोस्तों, इस वाले कार्ड में डैश डैश दिखा रहा था। तो यानी कि ये जो आईसी होती है ये हमारे दोस्तों ख़राब होती है, एक तो मेमोरी हो सकती है या दोस्तों चिप आईसी हो सकती है। ठीक है, तो ये दोस्तों हमारी ख़राब हो जाती है, उसके वजह से दोस्तों ये वाली प्रॉब्लम बन जाती है देखने को। अब मैं आपको एक बार ऑडियो वीडियो वाली लीड लगा के दिखा देता हूँ फिलहाल, और इसमें जो केबल है वो उसे भी आपको फाइनली दिखाता हूँ। ठीक है, ऑडियो वीडियो वाली जैसे मैंने आपको बताया था ऐसी आपको यहाँ पर लगा देनी है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख लीजिए मैंने यहाँ पर इसे पूरा यहाँ पर अच्छी तरह से लगा दिया है फिलहाल। अब हमें क्या करना है दोस्तों, अब इसमें दोस्तों सिग्नल चेक करने हैं, क्योंकि कस्टमर को जब भी देना है दोस्तों आपको, जब दोस्तों बिल्कुल आप संतुष्ट हो जाए कि हमारे दोस्तों सिग्नल बिल्कुल अच्छी तरह से आ रहे हैं, ठीक है, और जब भी आपको फाइनली देना है, वरना दोस्तों कस्टमर के पास दोबारा जाएगा और फिर आपके पास वो लेकर आएगा, क्योंकि जब तक इसमें सिग्नल ही नहीं आएंगे जब तक आप क्या करोगे। तो फाइनली आपको सामने पहले केबल लगा के यहाँ पर चेक करेंगे कि सिग्नल कितने आ रहे हैं, और उसके बाद यहाँ पर दोस्तों पता चल जाएगा हमें। तो फाइनली आप देख सकते हैं जो हमने यहाँ पर लगा दिया है केबल को कार्ड में। अब हमें दोस्तों रिमोट लेना है इसका ही डिश वाला, और सिग्नल का बटन प्रेस करके चेक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों पी पैंसठ के करीब यहाँ पर हमारे सिग्नल आ रहे हैं, यानी कि इतना दोस्तों हमारा चलने के लिए रेडी है। तो I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद।